Everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज हम करेंगे class 11 business studies and आज का हमारा टॉपिक है advantages and disadvantages of chain stores या multiple shops. एग्जाम्पल है इन chain stores के, जैसे कि बाटा का शोरूम जो कि आपको हर जगह हर एक लोकेलिटी में पाया जाता है। तो सब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके एडवांटेजेस से। फर्स्ट है आपका economies of scale. Economies of scale का क्या मतलब होता है? जब हम कोई भी बहुत बड़े पैमाने पे काम करते हैं, चाहे वो प्रोडक्शन का हो, चाहे सेलिंग का हो, परचेजिंग का हो, तो हमें उसके बदले बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं, वो सारे इकॉनमीज ऑफ स्केल कहलाते हैं। सो chain stores के मामले में क्या है, chain stores यानी हर एक शोरूम अपने लिए गुड्स नहीं खरीदता है, सारे chain stores के लिए जितनी भी शॉप्स है सबके लिए हेड ऑफिस ही खुद सारे गुड्स खरीदता है, ठीक है। और जब हेड ऑफिस इतने सारे शोरूम्स के लिए गुड्स खरीदेगा बल्क में, तो क्या होगा, उन्हें हैवी डिस्काउंट मिलेगा, काफ़ी सस्ते में सामान मिल जाएगा। हमने क्योंकि बहुत बड़े मात्रा में गुड्स खरीदे हैं तो हमें मिला economies of scale, heavy discount मिल गया हमें। या फिर चेन स्टोर के जो ऑनर होते हैं, बेसिकली होते कौन है, वो मैन्युफैक्चरर होते हैं। सो जब ये मैन्युफैक्चरर इतना ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि उन्हें इतने सारे शोरूम्स में गुड्स भिजवाने होते हैं, तो भी उन्हें इकॉनमीज ऑफ स्केल मिलता है, जैसे कि उन्हें रॉ मटेरियल जो है काफ़ी डिस्काउंट में मिल जाएगा, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है आपका स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट्स, यानी ये जो chain stores हैं ये स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट्स जो है बेचते हैं। सो बायर्स को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उनको पता है कि उन्हें अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट मिल जाएंगे। आप किसी भी अच्छे ब्रांडेड शोरूम में जाते हो तो आपको पता है कि मैं किसी लोकल दुकान से नहीं कर रहा हूँ, मैं अच्छे से बढ़िया ब्रांडेड शोरूम से खरीद रहा हूँ, मुझे अच्छी जो है क्वालिटी का सामान ही मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है आपका यूनिफॉर्म प्राइसेस, यानी ये जो चेन स्टोर होते हैं, चाहे कोई भी सिटी में हो, चाहे कहीं पे भी हो, एक ही सिटी में अलग जो है आपके लोकेलिटी में हो, कहीं पे भी हो, उनके फिक्स्ड प्राइसेस रहते हैं, प्राइस चेंज नहीं होते। अगर आप दिल्ली से खरीद रहे हो या मुंबई से खरीद रहे हो, कहीं से भी खरीद रहे हो, हर जगह प्राइस जो है उनके प्रोडक्ट के फिक्स ही पाएंगे। तो इससे कस्टमर का कॉन्फिडेंस बढ़ता है, ठीक है, और उसका डर खत्म हो जाता है, उसका फियर खत्म हो जाता है कि भाई कोई मुझे ज़्यादा पैसे ना ले ले। अब जैसे कि हम किसी लोकल स्टोर पे जाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, हमें एक सूट को जैसे कि हो गया हमें पाँच सौ रुपये में मिल गया, लेकिन वही सेम सूट अगर हम किसी दूसरे लोकल स्टोर से खरीदें तो हमें शायद तीन सौ में मिल जाए, ढाई सौ में मिल जाए, है ना। लेकिन इन शोरूम्स के साथ ऐसा क्या होता है कि यहाँ फिक्स प्राइसेस होते हैं, चाहे आप किसी भी लोकेलिटी के, किसी भी स्टेट के, किसी भी सिटी के शोरूम पे चले जाओ, सबके फिक्स प्राइस होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका इजीली अप्रोचेबल। इसका मतलब है कि ये जो लोकेटेड होते हैं आसपास की कॉलोनीज में, ठीक है, रेजिडेंशियल एरिया में होते हैं या किसी सेंट्रल मार्केट में होते हैं या किसी शॉपिंग मॉल में होते हैं ये सब शोरूम्स, तो कस्टमर को बहुत कन्वीनियंट आसानी होती है कि वो इन जगहों पे जाएं, इन स्टोर्स पे जाएं और आसानी से शॉपिंग कर ले। जैसे कि बाटा का शोरूम आप सबने ही देखा होगा, है ना, ऐसा तो नहीं होगा किसी ने ना देखा हो।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका facility of transfer of goods. इसमें क्या है, जैसे कि कभी-कभी होता है कि किसी एक स्टोर पे किसी प्रोडक्ट की डिमांड नहीं होती है, किसी कोई एरिया में उस चीज़ का फैशन नहीं है या डिमांड नहीं की जाती है, तो आप क्या करते हैं, उस प्रोडक्ट को उठा के किसी दूसरे स्टोर में भेज देते हैं, किसी दूसरे स्टेट के स्टोर में भेज देते हैं जहाँ पे उसकी डिमांड हो। लेकिन क्या होता है, कभी-कभी किसी पर्टिकुलर जो है ब्रांच में क्या होता है, शॉर्टेज ऑफ स्टॉक हो जाती है, यानी कमी आ जाती है स्टॉक की, फटाफट फटाफट जैसे कि माल बिक रहा है, तो आप क्या करेंगे, आसपास आपके कोई भी ब्रांच होगी वहाँ से वहाँ से आप क्या करेंगे, वो स्टॉक उठाएँगे और जहाँ पे शॉर्टेज है यानी कमी है वहाँ पे जाके बेच देंगे। तो ऐसी फैसिलिटी है कि आप गुड्स को एक स्टोर से दूसरे स्टोर पे ट्रांसफर कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है नो बैड डेट्स, यानी इन स्टोर्स में क्या होता है, कैश में ही गुड्स बेचे जाते हैं, पैसे जब आप दोगे तभी आप गुड्स खरीद पाओगे, वरना नहीं। तो जो है बैड डेट्स का चांस है ही नहीं, क्योंकि अब तो उधार पे कुछ मिल ही नहीं रहा है, है ना, जो भी मिल रहा है वो कैश में मिल रहा है, तो बैड डेट्स तो हो ही नहीं सकते। नेक्स्ट है आपका ईजिली आइडेंटिफिकेशन, यानी इन्हें आइडेंटिफाई करना, दूर से पहचानना बहुत ही आसान है। अब जैसे कि बाटा का शोरूम देखोगे तो B A T A red colour से कर्सिव हैंड राइटिंग में लिखा होगा, आप दूर से ही पहचान लोगे, है ना, कि ये बाटा का शोरूम है। सो इनकी इंटरनल डेकोरेशन, एक्सटर्नल डेकोरेशन, नाम लिखने का तरीका, कलर, सब कुछ जो है सेम होता है, तो कोई भी कस्टमर जो है दूर से ही आसानी से आइडेंटिफाई कर सकता है, पहचान सकता है कि हाँ भाई ये पर्टिकुलर शोरूम है जहाँ मैंने जाना है। नेक्स्ट आपका पॉइंट है सेंट्रलाइज्ड एडवर्टाइजिंग। सेंट्रलाइज मतलब कोई एक ही बंदा या फिर कोई एक ही जो ऑफिस है, कोई एक ही लेवल है, वो सारे डिसीजंस ले रहा है। सो एडवर्टीजमेंट क्या होती है इसकी, सेंट्रलाइज्ड होती है, यानी हर एक स्टोर, हर एक स्टेट का स्टोर या एक हर एक सिटी का स्टोर जो है अपने अपने शोरूम की जो है एडवर्टीजमेंट नहीं करता है। एडवर्टीजमेंट कौन करता है, हेड ऑफिस करते हैं सिर्फ, ठीक है। हेड ऑफिस अपना क्या करेंगे, एडवर्टीजमेंट करेंगे, और ये जो बेनिफिट है ये सारे chain stores को मिलेगा। अब जैसे कि बाटा की अगर हो रही है एडवर्टीजमेंट, तो ये थोड़ा है कि एक दिल्ली में जो बाटा शोरूम है उसकी एडवर्टीजमेंट हो रही है, पूरी दुनिया को तो पता लगेगा ना कि जो है एडवर्टीजमेंट की जा रही है बाटा की। नेक्स्ट आपका टॉपिक है इसमें disadvantages क्या होते हैं chain stores के एंड multiple shops के। सबसे पहला पॉइंट है लिमिटेड वैरायटी, यानी यहाँ पे बहुत लिमिटेड वैरायटी होती है। इससे क्या मतलब है कि यहाँ पे वन लाइन ऑफ प्रोडक्ट होता है। जैसे कि बाटा के शोरूम में आप जाओगे तो आपको सिर्फ चप्पल, जूते और सैंडल वगैरह ही मिलेंगे, आपको कपड़े बच्चों के पहनने के या फिर जो है और कोई चीज़ नहीं मिलेगी, कोई खाने पीने की चीज़ ऐसी नहीं मिलेगी। सो यहाँ पे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट नहीं होते हैं जैसे कि डिपार्टमेंटल स्टोर में होते हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर में एक ही छत के नीचे आपको हर चीज़ मिल जाएगी, लेकिन इन chain stores में एक छत के नीचे आपको सिर्फ एक टाइप का प्रोडक्ट ही मिलेगा।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका लैक ऑफ पर्सनल टच। इसमें पर्सनल टच बिल्कुल भी नहीं है। अब जैसे कि बाटा कंपनी का जो भी ऑनर है वो पर्सनली हर एक कस्टमर से तो डील करेगा नहीं भाई, इतनी पूरे इंडिया में पता नहीं कितने सारे शोरूम्स होंगे इसके, कहाँ कहाँ जाएगा। सो, हर एक जो आपके चेन स्टोर होता है उसमें एक ब्रांच मैनेजर होता है और यही ब्रांच मैनेजर्स जो होते हैं पर्सनली हर एक कस्टमर से डील करते हैं, ठीक है। ये एम्प्लॉयज़ होते हैं, याद रखना, ब्रांच मैनेजर्स आपके ये ऑनर्स नहीं होते। ऑनर एक है बाटा का, ठीक है, ब्रांच मैनेजर ही सब कुछ संभालते हैं या सेल्समैन सब कुछ संभालते हैं, तो ये पर्सनल इंटरेस्ट नहीं लेते हैं भाई, क्यों इतना लफड़ा पालेंगे, उन्हें अपनी नौकरी से मतलब है, दैट्स इट, हर एक कस्टमर से डील करने से मतलब नहीं। नेक्स्ट पॉइंट इज इनफ्लेक्सिबिलिटी। तो इसमें क्या होता है, चेन स्टोर सेंट्रली कंट्रोल्ड है, यानी हेड ऑफिस ही सब कुछ कंट्रोल इसमें करता है। यूनिफॉर्म पॉलिसीज यानी, यानी सबके लिए यूनिफॉर्म मतलब सेम पॉलिसीज है हर एक स्टोर के लिए, चाहे वो किसी भी स्टेट में हो, हेड ऑफिस ही सारे काम करेगा। सो ब्रांच मैनेजर जो है कभी भी अपनी मर्जी से पॉलिसी या प्राइस कर चेंज करना या डिस्काउंट देना कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता है। अगर उस एरिया में कोई अपॉर्चुनिटी है भी कि वो स्टोर आगे तक जाए तो भी ब्रांच मैनेजर अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता है, जो भी करेगा वो हेड ऑफिस ही करेगा। नेक्स्ट थिंग है आपकी डिवाइडेड अटेंशन। इसका क्या मतलब है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि chain stores के ऑनर्स बेसिकली होते कौन है, मैन्युफैक्चरर्स, यानी जो खुद प्रोडक्ट बनाते हैं और फिर जाके chain stores में बेचते हैं। सो, इसमें क्या होता है, अटेंशन यानी उनका ध्यान डिवाइड हो सकता है। उनका ध्यान किस चीज, किस चीज़ों में डिवाइड होगा कि वो प्रोडक्शन पे ध्यान दे, प्रोडक्शन की क्वालिटी पे ध्यान दे कि कितने गुड्स बनाने हैं, इन सब चीज़ों पे ध्यान दे कि उसके डिस्ट्रीब्यूशन यानी सेलिंग पे, मार्केटिंग पे, ठीक है, इन चीज़ों में वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई पहले प्रोडक्ट बनाएं या बेचें या क्या करें, कैसे करें। नेक्स्ट इज नो फैसिलिटीज़, यानी ये chain stores जो होते हैं कोई भी टाइप के एडिशनल फैसिलिटीज़ नहीं देते हैं जिससे कि कस्टमर को अट्रैक्ट किया जाए। जैसे कि क्रेडिट सेल का कोई कुछ नहीं है कि उधार में सामान खरीद लो, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। फ्री होम डिलीवरी भी नहीं है, खुद आओ कैश दो प्रोडक्ट लो और फिर उसे घर लेके जाओ। लास्ट पॉइंट है आपका लोकल कॉम्पिटिटर्स, यानी जो लोकल स्टोर्स होते हैं, छोटे-छोटे आपके एरिया में जो शॉप होते हैं, वो इनको बहुत ज़्यादा टफ कंपटीशन देते हैं, क्योंकि उन लोकल स्टोर्स पे क्या होता है, बहुत सस्ता मिलता है ऑलमोस्ट वैसा ही प्रोडक्ट। तो कस्टमर्स को लगता है ना भाई जो लोग कम कमाते हैं कि ऐसा ही प्रोडक्ट तो मिल रहा है, छोड़ना है, इतने पैसे क्यों जाके इन ब्रांडेड शोरूम में खर्च किया जाए, है ना। सो काफ़ी अच्छा कॉम्पिटिशन ये दे देते हैं chain stores को। इसके साथ ये वीडियो खत्म होता है। So watching this video, please like, share and subscribe.